नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। बात करेंगे, एक सज्जन ने आज हमसे पूछा क्या रिलायंस का कोई एक्सचेंज आने वाला है, यानी कि crypto एक्सचेंज। वाकई में बहुत बड़ी बात थी और जब इसके बारे में थोड़ा सा छानबीन की तो चलो इसके बारे में डिटेल में बताता हूँ आखिर ये बात निकली कैसे है कि रिलायंस का कोई crypto एक्सचेंज आ सकता है या इंडियन गवर्नमेंट ही कोई जॉइंट वेंचर करके किसी के साथ कोई एक्सचेंज ला सकती है। क्या ऐसा हो सकता है? देखिए साहब, cryptocurrency है, पॉसिबिलिटी बहुत हैं, जो भी होगा अच्छा ही होगा। चलो, और इसमें देखिए टैक्स के रिलेटेड जो है आज फिर एक कमेंट्स आ रहे हैं, उसके बारे में बताता हूँ। LTC में क्या हो सकता है और आपका Baby doge कुछ करेगा या ऐसे ही फिलहाल <laughs> कहानी खत्म सी है। चलो सबको लेते हैं, पहले लेते हैं जो अपना बिजनेस टाइकून यानी कि मुकेश अंबानी, रिलायंस, ये नाम आपने बहुत अच्छी तरह चर्चा में सुने हुए हैं, खूब अच्छी तरह मार्केट में अपने इंडिया में चर्चा में रहते हैं। अब इन्होंने जो है एक जॉइंट वेंचर किया है ब्लैक रॉक के साथ। अब ब्लैक रॉक आप सब हंसते हंसती है, ब्लैक रॉक ने ईटीएफ के लिए अमेरिका में क्या कहते हैं अप्लाई किया हुआ है। 10 ट्रिलियन असेट्स को ये मैनेज करते हैं। तो अब इतनी बड़ी फर्म जो है कहीं ना कहीं रिलायंस के साथ एक जॉइंट वेंचर कर रही है, और वो किसके लिए कर रही है? असेट्स मैनेजमेंट इंडस्ट्री में एक तरह से आने के लिए। तो अब क्या है, देखिए वो तो पहले से ही है, ब्लैक रॉक तो ऑलरेडी पहले से इस इंडस्ट्री में एक तरह से किंग है। उसमें कहीं ना कहीं जो जॉइंट वेंचर इंडिया के लिए हो रहा है वो मुकेश अंबानी के साथ हो रहा है। तो इसलिए ये न्यूज निकली, क्या भविष्य में crypto एक्सचेंज भी आ सकता है? तो देखिए साहब बिल्कुल आ सकता है। अब आप ये कहो कि इतनी बड़ी हस्तियां जो है एक तरह से जॉइंट वेंचर करके और ये काम कर रही हैं, तो क्या सरकार पीछे रहेगी? नहीं, सरकार भी इनको देखिए आज नहीं तो कल, कल नहीं तो वो कहते हैं कि कुछ टाइम बाद इनको परमिशन देगी देगी और एक्सचेंज आप भी सकते हैं। लेकिन फिलहाल देखिए ऐसी कोई चर्चा नहीं है एक्सचेंज की। अभी जो मेन चीज़ है वो ये है, इनका जॉइंट वेंचर आ रहा है, यानी कि दोनों की साझा कंपनी एक तरह से बन रही है असेट्स मैनेजमेंट कंपनी इंडस्ट्री में आने के लिए। तो अब जो भी है पॉजिटिव हो रहा है crypto के लिए तो पॉजिटिव है, क्योंकि ब्लैक रॉक से आप यहां देख सकते हैं कि ब्लैक रॉक ऑलरेडी वहां bitcoin की ईटीएफ के लिए अप्लाई करके बैठा हुआ है यूएस में। तो यहां कहीं ना कहीं हो सकता है कि इंडिया में भी फिर ये बहुत चीज़ें जल्दी आपको दिखाई दें। आप यहां अभी तो फिलहाल ये चीज़ ना मान के चलें कि कोई एक्सचेंज आ रहा है, आगे क्या होगा वो बात की बात है। अब आते हैं साहब टैक्स को लेकर। देखिए साहब, टैक्स पर मैंने डिटेल वीडियो एक अभी रिसेंटली दिया है अर्न विद रोहिताश चैनल पर, शायद परसों ही दिया हुआ है। तो परसों का वीडियो आप देख लीजिए, उसके बाद भी नहीं समझ में आता तो उसके वीडियो के लिंक में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बाकायदा सीए का नंबर भी अवेलेबल है।
तो आप देखिए, अब आप ज़्यादा कंफ्यूज मत होइए, ज़्यादा टाइम आपके पास है नहीं। आप जितने ज़्यादा लोगों से कांटेक्ट करेंगे उतना ज़्यादा आपको कंफ्यूजन पैदा होगा। आपके अपने नॉलेज में अगर कोई सीए है, आपके नियर बाई कोई सीए है, तो आप उनसे कांटेक्ट कर लीजिए। अगर आपके नॉलेज में नहीं है, मान लिया आप आपके नियर बाई भी आप किसी को नहीं जानते हैं, तो देखिए ये सीए का मैंने नंबर एक दिया हुआ है, आप उनसे बात कर लीजिए। क्योंकि जो सीए आपको बता सकता है वो शायद नॉर्मल इंसान उतना नहीं बता सकता। तो आप बार बार वो मुझे पूछें या किसी और को पूछें तो मैं तो आपको यही कहूँगा कि अब इतना टाइम है नहीं और आप ये टाइम बर्बाद ना करें। बेहतर वही होगा कि आप किसी अच्छे सीए के साथ कांटेक्ट करें और अपना टैक्स फाइल करें। तो अब वो सीए कोई भी हो सकता है, आपका अपना जानकार हो तो उसके साथ बात कीजिए, आपके नियर बाई कोई अगर सीए है तो उससे बात कीजिए, और कोई भी आपको पहले पेमेंट नहीं करना है, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। अब आते हैं एलटीसी पर। देखिए साहब, एलटीसी की Halving बहुत नज़दीक है, केवल एक हफ्ते की बात है, एक हफ्ता शायद अब बचा भी नहीं है। तो देखिए एलटीसी में अभी फिलहाल तो कोई बहुत ज़्यादा अच्छा कुछ मूवमेंट नज़र आया नहीं है। वही अपना देखिए अभी भी 90 91 डॉलर के आसपास चल रहा है, अगर देखा जाए तो डेढ़ दो परसेंट के आसपास ही ऊपर गया है। तो देखिए आप इससे ज़्यादा की उम्मीद ना करें फिलहाल Halving से पहले, भाई बहुत हो जाएगा तो ये दस परसेंट तक पहुंच जाएगा, पहुंच जाएगा तो, क्योंकि आप तो फिलहाल वही लग रहा है कि जो मार्केट की सिचुएशन है, अगर यहाँ से बीटीसी की सिचुएशन सुधरती है, देखिए मैं आपको बहुत क्लियर बोलूं कि बीटीसी को एक डेढ़ महीना हो गया है एक ही रेंज में फंसे फंसे, तो यहां से बीटीसी के चांस जो है ना नीचे आने के ज़्यादा हैं बजाय ऊपर जाने के। तो अगर बीटीसी इस कहते हैं और डाउन आता है इस पोजीशन से, तो जो एलटीसी की Halving है वो भी कुछ कुछ गाला जैसी हो जाएगी। तो यहाँ बीटीसी का सुधरना बहुत जरूरी है, अगर बीटीसी सुधरा तो बहुत अच्छा, नहीं तो फिर आप एलटीसी की Halving से पहले की जो मूवमेंट होती है उसमें बहुत ज़्यादा की उम्मीद मत रखना। Halving के बाद क्या होगा वो बात की बात है, लेकिन Halving से पहले आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आ रहा और ना ही बहुत ज़्यादा कुछ एलटीसी भी करके दे रहा है। तो ये चीज़ देखिए मार्केट के अकॉर्डिंग ही चलती है। अब मार्केट में फिलहाल ये चीज़ें नहीं चल रही हैं तो वो Halving भी आपको कुछ कुछ फीकी ही नज़र आ रही है। अब जो उम्मीद है वो एलटीसी की Halving के बाद कितना इंपैक्ट आता है वो देखेंगे। Halving से पहले का तो देखिए समझ में आ गया, बहुत ज़्यादा की उम्मीद मैंने तो नहीं लगा रखी है, मेरे पास भी है सेकंड पोर्टफोलियो में, तो देखिए अब मैंने नहीं लगा रखी है। जो मिल जाएगा बहुत अच्छा, नहीं तो अब Halving के बाद देखेंगे क्या है। लेकिन हाँ ये जरूर है कि गाला ने भी Halving से पहले की उम्मीद तोड़ दी और अब एलटीसी से भी मुझे ज़्यादा उम्मीद नहीं है। मैं आपको बहुत फैक्ट बोलता हूँ, इसीलिए हाँ आप अपने हिसाब से अपनी research के अनुसार देख सकते हैं, ये मत कहना कि सर आपने बोला था, तो इसलिए भाई अपनी भी आप research कीजिए, ये मेरा ओपिनियन है, जो मैं करता हूँ वो मैं आपको बोल देता हूँ। बाकी आप भी मार्केट में हैं, थोड़ा research कीजिए, आपको जैसा ठीक लगता है आप एलटीसी में कर सकते हैं। उन्होंने पूछा है Baby doge में सर आपने बहुत दिनों से कोई अपडेट नहीं दिया, आखिर चल क्या रहा है? तो भाई मेरे Baby doge में कुछ चल ही नहीं रहा है। Baby doge फिलहाल जो है कोई भी ऐसा अपडेट नहीं कर रहा है जिससे ये लगे कि हाँ कम्युनिटी के लिए कोई ऐसा अपडेट हो रहा है जिसकी वजह से उसमें कोई आपको थोड़ा बहुत भी उछाल नजर आए। तो वो चीज़ें देखिए Baby doge में फिलहाल नहीं चल रही हैं। Baby doge एक अपने आप से जो अपडेट हो रहे हैं ना, कुछ इंटीग्रेशन से या कुछ पार्टनरशिप टाइप की, इस टाइप के उसमें थोड़े बहुत हो रहे हैं, वो भी थोड़े बहुत, जिनकी कोई चर्चा भी नहीं है मार्केट में, ये को बहुत ज़्यादा चर्चा हो ऐसा भी नहीं है। तो इसीलिए आप देख रहे हैं Baby doge बहुत दिनों से एक ही प्राइस रेंज में लगभग लगभग चल रहा है या थोड़ा बहुत नीचे को ही जा रहा है। फिलहाल ऊपर के लिए कहीं इसमें कोई ट्रेंड ऐसा नज़र नहीं आया है और फिलहाल अभी लगता है कि इसके साथ भी ऐसा ही रहेगा। ये भी अभी ऊपर जाने की बहुत ज़्यादा चांस मुझे नज़र नहीं आते। हाँ, कोई टीम अगर कुछ इसमें करने लगे, टीम मान लीजिए कोई ऐसा डेवलपमेंट लेके आए जिससे इन्वेस्टर जो है पैसा लगाने को मजबूर हो जाए, तो देखिए जब तक इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा तब तक देखिए प्राइस नहीं बढ़ेगा किसी का भी। और फिलहाल डेवलपमेंट के नाम पर Baby doge ऐसा कोई डेवलपमेंट कर नहीं रहा है। तो इंतजार कीजिए भाई इसी का कि भाई अगर डेवलपमेंट कुछ होता है तो आपको उसमें एक ट्रेंड नज़र आ सकता है। जैसे भी अभी आपने देखा कि लवली में चल रहा है या Bitgert में चल रहा है कि जैसे वो एक्सचेंज लिस्टिंग की बात चल रही है, बहुत सारी कुछ यूट्यूबर से प्रमोशन भी कराया जा रहा है। अगर वो भी ऐसा कुछ करते हैं, कुछ प्रमोशन कराएं या एक्सचेंज लिस्टिंग की बात लेके आएं, तो फिर उसमें भी आपको एक ट्रेंड नज़र आ सकता है। लेकिन फिलहाल वो ऐसा कुछ नहीं कर रहे, वो हाथ पैर रख के आराम से बैठे हैं, जो होगा अपने आप होगा, या फिर हो सकता है वो भी किसी एक अच्छे टाइम का इंतजार कर रहे हों। तो भाई फिलहाल Baby doge में ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। तो जिनके पास है भाई देखिए ऑलरेडी वो नुकसान में है, तो निकलने का तो कोई मतलब बनता नहीं है। तो बेहतर है कि पड़ा है तो पड़ा रहने दीजिए, अब इससे भी और क्या नीचे जाना है इसको, तो इसलिए यहाँ फिलहाल एग्जिट का कोई मतलब बनता नहीं है। तो भाई अब मेरा तो यही मानना है कि आप इसको होल्ड रखें तो ज़्यादा अच्छा है। बाकी जब इसमें कोई ट्रेंड आएगा उसके बारे में आप सोच सकते हैं। बाकी आप अपने भी रिसर्च करें कि आपको क्या ठीक लगे, कि वो आप हर इंसान की अपनी ज़रूरत होती है, अपना अकॉर्डिंग ही वो सारे फैसले करता है। तो आप थोड़ा सा इसके बारे में सोच सकते हैं। बाकी मैंने बता दिया फिलहाल इसमें ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। एकदम से आपका देखिए 29,400 पर अभी भी वहीं अटका हुआ है, यानी बीटीसी भी बहुत ज़्यादा कोई मूवमेंट ले नहीं रहा है, यानी एक तरह से बोरिंग का हो या साइड वे का हो, यही कह सकते हैं। और यही चल भी रहा है ट्रेंड, ऐसा कुछ ज़्यादा उसमें हो नहीं रहा है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा आपको देखिए पेपे पे अब नज़र रखनी पड़ेगी, पेपर पर थोड़ा सा नज़र रखिए, यानी पीईपी की बात कर रहा हूँ, इस पर थोड़ा सा नज़र रखिए, क्योंकि इसमें फिर से दोबारा से जो है कुछ वॉलेट्स में बाइंग की है। तो अब जब बाइंग होने लगे ऐसे मीम कॉइन्स में तो देखिए फिर उनका प्राइस थोड़ा सा बढ़ने लगता है। तो यहाँ कुछ वॉलेट्स की मैं सिर्फ आपको चर्चा, चर्चा कर रहा हूँ कि देखिए कुछ वॉलेट्स जो है पेपे को दोबारा से बाय कर रहे हैं। तो अगर ये वॉलेट्स बड़े संख्या में बाय करेंगे तो आपको एक थोड़ा बहुत इसमें फिर से पाँच सात दस परसेंट का आपको उछाल इसमें नज़र आ सकता है। तो देखिए वही है कि ये ऐसे टोकन्स हैं जिनमें अगर थोड़ी बाइंग हो जाती है तो प्राइस अप हो जाता है, वही लोग सेल कर देते हैं तो प्राइस नीचे आ जाता है। तो पेपे में फिलहाल ये रिसेंटली एक चीज़ दोबारा से स्टार्ट हुई है कि कुछ वॉलेट्स जो है पेपे को खरीद रहे हैं। तो थोड़ा सा नज़र रखिएगा इस पर भी, अगर कहीं आप पहले खरीद के बैठे हुए हैं और लॉस में हैं और आपको अगर यहाँ कोई प्रॉफिट मिलता है तो आप ज़रूर उस पर नज़र रखें और अपने रिकवर कर सकते हैं अपने लॉस को। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ। नमस्कार।